हेलो बच्चा लोग, कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब बहुत बढ़िया होंगे। स्वागत है आप सबका एक बार फिर से आपके अपने चैनल Commerce Adda247 के ऊपर। आज मैं आप लोगों के साथ डिस्कस करने वाला हूं marking scheme. तो आप बोलेंगे कि सर इस समय पर marking scheme डिस्कस करना सही है क्या? बिल्कुल सही है, क्योंकि सर ये लास्ट प्रिपरेशन फेज है आप लोगों का। तो इस प्रिपरेशन फेज के अंदर आप लोगों को कहीं ना कहीं वेटेज ऑफ द चैप्टर्स जो है वो भी कहीं ना कहीं ध्यान में जरूर रखनी चाहिए, ताकि आप अपनी प्रिपरेशन को उसी हिसाब से इनलार्ज कर सकें, उसी तरीके से शार्प अप कर सकें। तो उसके लिए जरूरी है कि आप लोगों को मार्किंग स्कीम्स पता हो कि क्या-क्या वेटेज किस-किस यूनिट का है। तो जैसे आप लोगों को पता है हमारे पास जो टोटल यूनिट होती है वो दो है, एक हमारे पास मैक्रो Economics है, एक हमारे पास इंडियन इकोनॉमिक डेवलपमेंट है। तो एक बार आइए फटाफट से वेटेज फाइनल बार चेक कर लेते हैं और अपनी प्रिपरेशन को उसी तरीके से आगे लेकर चलते हैं। तो सबसे पहले बात करेंगे किसकी, पार्ट ए की, और पार्ट ए बात करता है मैक्रो Economics. और अगर मैं मैक्रो Economics की बात कर रहा हूं तो मैक्रो Economics के अंदर जो टोटल हमारे पास यूनिट्स है वो कितनी है? टोटल हमारे पास पांच यूनिट है, राइट। तो पांच यूनिट कौन कौन सी है? एक हम बात करते हैं national income and related aggregate की, जो कि वेटेज रखता है दस मार्क्स की, यानी कि ये मात्र एक ऐसी यूनिट है जिसकी वेटेज काफी ज्यादा आप लोगों को ज्यादा देखने के लिए मिलने वाली है। तो हमें क्या करना चाहिए? इस चैप्टर को तो किसी भी कीमत पर छोड़कर नहीं जाना चाहिए। मैं बिल्कुल सजेस्ट नहीं करता कि आप इस चैप्टर को छोड़कर जाइए। सबसे ज्यादा आसान चैप्टर है, सबसे ज्यादा अंडरस्टैंडिंग चैप्टर है, और प्रैक्टिकल क्वेश्चन जो देखा जाता है एग्जाम के अंदर वो इसी यूनिट से देखा जाता है। तो जरूर इसको प्रिपरेशन करिए और इसको प्रायोरिटी बेसिस पर प्रिपेयर कर लीजिए। दस मार्क्स का ये चैप्टर है। उसके बाद बात करते हैं मनी एंड बैंकिंग की। मनी एंड बैंकिंग का जो टॉपिक है वो सिक्स मार्क का है। कितने का है? छह मार्क्स का आपका मनी एंड बैंकिंग से आने वाला है। तो मनी एंड बैंकिंग को अगर आप लोग चाहें तो एक टाइम के लिए होल्ड करके पहले डिफिकल्ट डिफिकल्ट चैप्टर जो है वो स्टार्टिंग से कर लीजिए। पहले आपने जैसे national income and related aggregate किया दस मार्क्स का, उसके बाद determination of income and employment वाला टॉपिक है बारह मार्क्स का। तो ये दो यूनिट अगर आप अच्छे से कर लेते हैं तो मतलब मैक्रो Economics के अंदर आपके बाईस मार्क्स कहीं ना कहीं कवर हो जाते हैं सर। उसके बाद अगर आप देखते हैं तो आपके पास दो यूनिट हो रहा है, गवर्नमेंट बजट एंड इकोनॉमी आसान सी यूनिट है ये, और बैलेंस ऑफ पेमेंट जो है ये भी आसान सी यूनिट है। ये दो यूनिट जो है बहुत ज्यादा आसान है अगर आप लोग कंपेयर करते हैं बाकी दो, बाकी दो यूनिट से, राइट। तो अगर बाकी दो यूनिट के साथ अगर मैं कंपेयर करता हूं इन दोनों चैप्टर्स को तो ये बहुत ज्यादा इजी चैप्टर है और डुएबल चैप्टर्स है। तो पहले ज्यादा फोकस करिए कि नेशनल इनकम अकाउंटिंग को और आपका इनकम एंड एम्प्लॉयमेंट वाला जो टॉपिक है वो आप लोग अच्छे से कर सके, प्रायोरिटी बेसिस पर उसको कर लीजिए। उसको करने के बाद इन तीनों चैप्टर्स में से कोई भी चैप्टर पहले शुरू करना, करना शुरू कर दीजिए, चाहे मनी एंड बैंकिंग आप पहले कर लीजिए, चाहे आप गवर्नमेंट बजट एंड इकोनॉमी पहले कर लीजिए, या फिर बैलेंस ऑफ पेमेंट वाला जो टॉपिक है वो पहले कर लीजिए। और ये टोटल अगर बात की जाए तो ये टोटल आपका कॉन्स्टिट्यूट करता है फोर्टी मार्क्स का, और इसी के साथ आपकी जो प्रिपरेशन है मैक्रो Economics की वो क्या हो जाएगी बच्चा लोग, कंप्लीट हो जाएगी। अच्छा, तो आप लोग अभी तक पूरे साल भर में जो प्रिपरेशन करके आए तो आपने इसके नोट्स बनाए होंगे, है ना। और अगर नोट्स नहीं बनाए हैं तो क्या करें, रोज सेशन लेकर आ रहा हूँ सुबह 11 बजे और शाम को 8 बजे, तो उन सेशन में जरूर जुड़िए। आप लोगों को डेफिनेटली कुछ बहुत अच्छा सीखने को मिलेगा और इसकी वजह से आपकी जो प्रिपरेशन है वो एक अलग फेज के अंदर जाती हुई नजर आएगी आप लोगों को। और दूसरा फिर अगर मैं बात करता हूँ इंडियन इकोनॉमिक डेवलपमेंट की, आईईडी की अगर मैं बात करता हूँ, तो इंडियन इकोनॉमिक डेवलपमेंट के लिए तो मैं हमेशा से कहता हूँ कि एनसीईआरटी सफिशिएंट आप लोगों की रहती है, लेकिन वेटेज एक बार समझ लेते हैं। तो development experiences 1947 1990 and economic reform since 1991, और एक चैप्टर और हमारा इसके अंदर आता है India on the eve of independence. ये तीनों यूनिट मिलाकर आपके 12 मार्क्स की है, तीनों यूनिट कॉन्स्टिट्यूट करती है 12 मार्क्स, 12 मार्क्स कॉन्स्टिट्यूट करती है। तो ये यूनिट आप प्रायोरिटी बेसिस पे करिए। और इंडियन इकोनॉमिक डेवलपमेंट के अंदर एक चीज ध्यान रखिए कि आप लोग चैप्टर वाइज चीजों को बिल्कुल शुरू से लेकर एंड तक लेकर जाइए, क्योंकि सारे चैप्टर्स आपस में क्या है, रिलेशन में है। ऐसा नहीं है कि पहले आप रूरल डेवलपमेंट कर लो फिर India on the eve of independence पढ़ लो। तो पहले आप पढ़िए India on the eve of independence, उसके बाद 1947 से लेकर 1990 तक एक अलग फेज चला। 1990 के बाद हमारे पास एलपीजी रिफॉर्म्स आते हैं जिसे न्यू इकोनॉमिक पॉलिसी बोला गया, उसके अंदर एक अलग फेज चलता है। उसके साथ फिर रूरल डेवलपमेंट, राइट, उसके बाद फिर आप कंपैरेटिव एनालिसिस, तो उसका एक अलग फेज चलेगा सर। तो वहां से शुरू करिए और उसकी वेटेज भी अच्छी खासी 12 मार्क्स की है। और current challenges facing Indian economy, कि अभी करंट में इंडिया के अंदर क्या-क्या चैलेंजेस फेस किए, जैसे कि अनएम्प्लॉयमेंट है, पॉवर्टी है, है ना, ये चैलेंजेस है। तो ये चैप्टर्स आप लोगों को करना है। उसके बाद 12 मार्क्स का ये है, 20 मार्क्स की आपकी पूरी की पूरी यूनिट है। और लास्ट आपके पास जो यूनिट है वो क्या है, development experiences of India, right, a comparison with its neighbours. यानी कि यहां पर हम कंपैरिजन करने वाले हैं किसका, इंडिया का कंपैरिजन होगा किसके साथ में, चाइना के साथ में, पाकिस्तान के साथ में, relatively in order to understand कि हमारी क्या गलतियां रही या फिर हमने क्या बेहतर किया कि हम लोग, अ, चाइना से अच्छा नहीं कर पाए लेकिन पाकिस्तान से हम अच्छा कर पाए। आप लोगों को पता होगा कि पहले जब भारत आजाद होता है तो जो पाकिस्तान की इकोनॉमी थी वो बे-, इंडिया की इकोनॉमी से बेहतर हुआ करती थी। तो क्या ऐसे कॉन्सिक्वेंसेस रहे, क्या परिणाम थे, क्या कारण थे इन चीजों के, उसका एक कंपैरेटिव एनालिसिस होना जरूरी है ताकि आप लोगों को ज्यादा बेहतर से समझ से आ सके कि आज इंडिया किस लेवल पर खड़ा है या फिर इंडिया कहां पर है। तो इन सारे टॉपिक्स के बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट इंपैक्ट्स हैं। अब इसके साथ साथ आप लोगों ने क्या करना है, जो आपको केस स्टडीज वाला क्वेश्चन आएगा वो भी इन्हीं चैप्टर से देखने के लिए मिलेगा, और साथ ही साथ में आपको करंट अफेयर्स वाले जो थोड़ा सा आप लोगों को अपडेटेड भी रहना है, क्योंकि वो आपसे एग्जामिनर जो है वो केस स्टडीज के फॉर्म में क्या करेगा, करंट की कोई सिचुएशन डालकर आपसे वो इवेंट पूछ लेगा कि बेसिकली किससे रिलेट कर रहा है, राइट। और दूसरा आपके पास, अ, डायग्राम वाले जो क्वेश्चंस होते हैं ना, डायग्रामेटिक जो क्वेश्चंस आते हैं, वो क्वेश्चंस भी आप लोगों को प्रैक्टिस करने अच्छे खासे, और जितना ज्यादा हो सकता है रिवीजन करिए, और रिवीजन करने के बाद मॉक टेस्ट जरूर सॉल्व करिएगा। तो आई होप आप सब लोगों को ये वीडियो बहुत अच्छी लगेगी, और अगर वीडियो अच्छी लगेगी तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करिएगा इस चैनल को इसी तरह की वीडियोस के लिए। मिलते हैं आप लोगों से इसी तरह की वीडियोस के साथ, क्योंकि इस बार का नारा है Economics में 80 में से 80 हमारा है। चलिए, थैंक यू।